हेलो एवरीवन, आज की जो वीडियो है वो Jamia Millia Islamia BBA course के ऊपर है। अगर आपको bachelor of business administration course Jamia से करना है तो यहाँ पे कोर्स की Eligibility Criteria क्या है, यानी आपकी मिनिमम Eligibility Criteria क्या है, एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होगा, कोर्स की यहाँ पे फ़ीस कितनी है और कोर्स के अंदर सीट्स कितनी है। एक चीज़ बता दूँ मैं आपको, कुछ बच्चे हो सकते हैं इस डाउट में हो कि जामिया के अंदर जो है CUET UG exam होगा। देखो, ये आपकी गलत फहमी है। कुछ कोर्सेज़ के अंदर जामिया CUET conduct करवा रहा है, जैसे बीए हिस्ट्री वगैरह के अंदर। लेकिन अगर आपको बीबीए कोर्स के अंदर जामिया में एडमिशन लेना है तो जामिया का खुद का अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा, जो जामिया खुद कंडक्ट करवाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। बीबीए कोर्स के अंदर जामिया CUET conduct नहीं करवा रहा है, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे बीबीए की बात करूँ, यानी Bachelor of Business Administration इसकी फुल फॉर्म है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है, तो ये है चौवालीस सीट, यानी आपका जो एडमिशन होगा वो चौवालीस सीटों पर होगा। तो चौवालीस सीट है यहाँ पे। और आपकी जो फीस रहने वाली है पर ईयर बीबीए कोर्स के अंदर, वो यहाँ पे तेरह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये रहने वाली है। तेरह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये आपकी पर ईयर फीस रहेगी। और एक चीज़ और, यहाँ पे आपकी कोर्स की ड्यूरेशन एट सेमेस्टर है। अब एट सेमेस्टर का मतलब एक सेमेस्टर आपका छः महीने का होता है, यानी आपका आठ सेमेस्टर जो है टोटल यहाँ पे चार साल आपका कोर्स होगा। अब कुछ बच्चे कह रहे होंगे भैया ग्रेजुएशन, यानी क्योंकि बीबीए भी एक ग्रेजुएशन का पार्ट है, तो ग्रेजुएशन तो तीन साल की होती है। आपकी गलत फहमी है ये, आपको मैं बता दूँ नेप पॉलिसी इम्प्लीमेंट हो चुकी है। नेप पॉलिसी के तहत, नेप पॉलिसी है क्या, नेप पॉलिसी 2020 आई थी, जिसमें ये कहा गया था कि जो ग्रेजुएशन है अब उसे तीन साल से बढ़ाकर चार साल कर दिया जाएगा। और कई सारे बेनिफिट मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखे हैं कि नेप के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, ठीक है। तो फ़ायदे नुकसान मैंने ऑलरेडी बता रखा है, लेकिन जो आपकी ग्रेजुएशन है वो तीन से चार साल अब हो गई है। तो इसी वजह से जो आपका बीबीए कोर्स है वो अब आठ सेमेस्टर यानी टोटल चार साल का आपका कोर्स हो चुका है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो अब आप अगर आपको बीबीए करना है या आप कहीं से भी करोगे, हो सकता है कुछ यूनिवर्सिटी तीन साल का ही अलाउ कर रही हो, लेकिन जहाँ जहाँ पे एनईपी लागू हो चुकी है, चाहे वो Delhi University हो, वहाँ पे भी चार साल है। तो जहाँ जहाँ एनईपी पॉलिसी इंप्लीमेंट हो चुकी है, ग्रेजुएशन चार साल की हो चुकी है, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब मैं आगे अगर एक्सप्लेन करूँ Eligibility Criteria की, तो आपकी Eligibility Criteria आप लोग क्लास ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, बस इतना ध्यान रखना है। आप लोग क्लास ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, पचास परसेंट से ऊपर आपके नंबर होने चाहिए। अगर आपके पचास परसेंट से कम नंबर आते हैं क्लास ट्वेल्थ के अंदर, तब आप बीबीए के अंदर एडमिशन नहीं ले सकते। अब हो सकता है कुछ बच्चे एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रैक कर लें, लेकिन उनका एंट्रेंस एग्ज़ाम तो क्रैक कर लेंगे, लेकिन क्लास ट्वेल्थ में हो सकता है फोर्टी फाइव परसेंट हो, तब आप इनएलिजिबल हो, आप एलिजिबल नहीं हो। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
आप जब ही एलिजिबल होगे जब आपकी पचास परसेंट से ऊपर यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ में नंबर होंगे। पचास परसेंट से कम नंबर क्लास ट्वेल्थ में तो आप इन एलिजिबल हो, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो जामिया का खुद का एंट्रेंस होगा। अब एंट्रेंस जब खुद का होगा तो एग्ज़ाम कब होगा? तो एग्ज़ाम जो है आपका ये चार मई को आपका एग्ज़ाम होगा। एंट्रेंस एग्ज़ाम आप लोग देख सकते हो, आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है चार मई को होगा। टाइमिंग भी यहाँ मेंशन कर रखी है कि आपका एग्ज़ाम की टाइमिंग कब है। तीन बजे से लेके यहाँ पे यानी आफ्टरनून में आपका पेपर होगा, तीन बजे से लेके साढ़े चार बजे तक। दोबारा से बता रहा हूँ, चार मई को एग्ज़ाम होगा तीन बजे से लेके साढ़े चार बजे तक। आपका रिज़ल्ट कब आएगा? तो रिज़ल्ट देखो यहाँ पे आपका जो है बीस से पच्चीस दिन के अंदर आपका रिज़ल्ट आ जाता है, ठीक है। हो सकता है थोड़ा सा और टाइम लग जाए। ये देखो टेंटेटिव डेट्स होती हैं, आगे पीछे भी हो सकता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आपका चार मई को एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। अब भैया एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस देखो, मैं सॉरी भूल गया लगाना। एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस अगर आपको चाहिए तो आप जामिया सर्च करोगे, J M I C O E करके, ये जामिया कंट्रोलर गूगल पे डालोगे तो वेबसाइट ओपन होगी। वहाँ पे आप लोगों को गूगल फॉर्म मतलब एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा फिल करने के लिए और एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस भी मिल जाएगा। इन केस अगर एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस नहीं मिलता है तो आप मुझे WhatsApp पर मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दूँगा। अगर आप इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो, इंस्टा आईडी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो कि आपको किस सब्जेक्ट का एंट्रेंस सिलेबस चाहिए। हालांकि आपको वेबसाइट से मिल जाएगा, ठीक है। तो बाकी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ टेंटेटिव डेट्स है, यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखो। ये देखो आप लोगों को यहाँ मेंशन भी कर रखे हैं यहाँ पे इन्होंने टेंटेटिव डेट्स, ठीक है। टेंटेटिव का मतलब होता है आगे पीछे भी हो सकती है अगर ये कुछ हुआ उसमें, ठीक है। आपकी जो फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुकी है, बीस फरवरी को ओपन हुई थी और लास्ट डेट आपकी एप्लीकेशन फॉर्म जामिया की फिल करने की वो तीस मार्च है। तीस मार्च से पहले आप सभी लोग एप्लीकेशन जामिया का फिल कर सकते हो। अगर आप तीस मार्च के बाद फिल करोगे तो मैं कंफर्मेशन नहीं दे सकता कि एप्लीकेशन फॉर्म की डेट एक्सटेंड होगी या नहीं। एक्सटेंड होगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन अभी आप लोग तीस मार्च से पहले जामिया का फिल कर सकते हो। यहाँ पे आपकी करेक्शन विंडो जो ओपन होगी वो चार अप्रैल को होगी। यहाँ पे बाकी जो आपका पंद्रह अप्रैल को जो है यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड हो सकता है आ जाए, ठीक है। अब ये डिपेंड करता है आपके कोर्स पर। अब यहाँ पे कमें, यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो यहाँ पे लिखा है कमेंसमेंट ऑफ Entrance Test, ये देखो पच्चीस अप्रैल आपका एग्ज़ाम नहीं है। पच्चीस अप्रैल से जामिया एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाने चालू कर देगा। देखो जामिया जो है यूजी का भी एंट्रेंस एग्ज़ाम लेगा, पीजी का भी लेगा, सर्टिफिकेट का भी लेगा, डिप्लोमा का भी लेगा, तो भाई उसे टाइम भी तो चाहिए। तो पच्चीस तारीख से स्टार्ट कर देगा, जिसमें बीबीए कोर्स का जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पे क्लियर मेंशन है, बीबीए का एग्ज़ाम चार मई को होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर भी बाकी एक बार मैं दोबारा बता रहा हूँ, आपकी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट तीस मार्च दो हज़ार चौबीस है। बाकी अगर आप लोग की कोई क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो या WhatsApp मैसेज भी कर सकते हो। WhatsApp नंबर और इंस्टा आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।